Welcome to StudyIQ. I'm Amit Varidhi Kilor and this is the Art and Culture series. This is lecture number 10 जहां पे हम Modern Architecture करेंगे। Now the people who have just joined, हम Art and Architecture की सीरीज या फिर पूरी की पूरी आर्ट एंड आर्किटेक्चर को करने की कोशिश कर रहे हैं through the book nitin singhania। दो हमारी बुक हैं जिसके ऊपर हम फोकस पे हैं, nitin singhania और 11th क्लास की आर्ट एंड कल्चर की an introduction to the art that NCERT। और यही दोनों की दोनों बुक्स को हम बेसिकली इस पूरी की पूरी Lecture Series के द्वारा करने की कोशिश करेंगे। अब जो nitin singhania की किताब है, nitin singhania की किताब का जो यूनिट 1 है, उसका जो चैप्टर 1 है, that is pertaining to the architecture, sculpture and pottery. ठीक है, आर्किटेक्चर, स्कल्पचर एंड पॉटरी और हर प्रकार की जो आर्ट है बेसिकली स्पेसिफिकली आर्किटेक्चर, जो हम एंशिएंट हिस्ट्री से पढ़ना स्टार्ट करते हैं। एंड मोर इंपॉर्टेंटली मैं आपको याद रखा दूं कि आर्ट एंड कल्चर के अप्रॉक्सीमेटली 8 से 12 क्वेश्चन आते हैं UPSC Prelims में, ठीक है। And whenever you are trying to do it, always and invariably always art and culture को अपनी एंशिएंट हिस्ट्री की किताब के साथ ही पढ़ना। जब ये दोनों इकट्ठे पढ़ोगे तो ये दोनों के क्वेश्चन इकट्ठे सॉल्व कर पाओगे। Art and culture is a very dense non approachable subject. When you do it with ancient history, आपको ज्यादा याद होगा, उसमें से ज्यादा कॉन्टेक्चुअल इंफॉर्मेशन मिलेगी। You will remember much, you will be able to solve much information. ठीक है, मेडिवल इंडिया का आर्ट एंड कल्चर भी बेसिकली मेडिवल इंडियन हिस्ट्री के साथ ही करना चाहिए। ठीक है, तो ये तीन बुक्स हम पूरी की पूरी कंप्लीट करेंगे इस सीरीज के द्वारा। अब जो यूनिट 1 थी वो आर्किटेक्चर, स्कल्पचर और पॉटरी के बारे में डिस्कस करती है एंड यूजुअली आर्ट भी एंशिएंट इंडिया वाली क्रोनोलॉजी को पढ़ती है। तो हम वी स्टार्ट डायरेक्टली हम आर्किटेक्चर पढ़ना स्टार्ट करते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन का, which was like 4000 year old. उसके बाद आते हैं हम मौर्य के ऊपर, फिर पोस्ट मौर्य, गुप्ता के ऊपर। इस प्रकार से करते करते हमने इंडो इस्लामिक कर लिया है। एंड वेरी लॉजिकली, क्रोनोलॉजिकली अगर इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर यानी मुगल के समय का आर्किटेक्चर हम खत्म कर लेते हैं तो उसके बाद कौन आते हैं? उसके बाद आते हैं अंग्रेज। अब उस पूरे के पूरे एरिया को जो हमारा अंग्रेजों का समय है या मुगल्स के बाद का जो आर्किटेक्चर है उसको कहा जाता है modern architecture, right, modern architecture. अब इंडिया में वेस्टर्न, अ, यूरोप से, वेस्टर्न यूरोप से तीन पावर्स स्पेसिफिकली यहां पर आई थी। एक तो हमारी फ्रेंच, पोर्चुगीज और ब्रिटिश। तो इन तीनों का स्पेसिफिक इन्फ्लुएंस है। अब हम जानते हैं, हमने मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ी हुई है जिसके अंदर जो पोर्चुगीज है, फ्रेंच है, उनका थोड़ा सा बहुत ही लिमिटेड है। Okay, there were some kind of places, union territory हल्की फुल्की उनके कंट्रोल में थी। अब गोवा पोर्चुगीज के में थी, अ, पुडुचेरी फ्रेंच वालों के पास थी, तो वहां पे उन्होंने जो बिल्डिंग्स बनाई थी वो उनके आर्किटेक्चर से इन्फ्लुएंस्ड है। बट प्राइमरली स्पीकिंग हमारा जो मेन आर्किटेक्चर, Modern Architecture जो इन्फ्लुएंस है वो है ब्रिटेन से, ब्रिटिश ने, जिसको कहते हैं Indo Gothic. ठीक है, Indo Gothic. तो आज का हमारा जो चैप्टर होगा that will be pertaining to the modern architecture, जिसमें हम ब्रिटिश, फ्रेंच और पोर्चुगीज का जो Modern Architecture के ऊपर इन्फ्लुएंस है उसको हम करेंगे।
Simultaneously when you are studying architecture, याद रखिए कि Modern Architecture पे बहुत ज्यादा फोकस नहीं है UPSC का, ठीक है। सिमिलरली इंडस वैली सिविलाइजेशन पे भी आर्किटेक्चर से क्वेश्चन बहुत ज्यादा नहीं आते, there is very limited information. Architecture of Indus valley civilization एक पेज का है, एक पेज के नोट्स बना लो, उससे ज्यादा है ही नहीं। बस प्लान्ड सिटी है, ग्रेट बात होता है और 90 डिग्री एंगल पे उनकी स्ट्रीट्स कटती होती है। This is what their architecture is. उनका स्कल्पचर थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, बट लकीली इनफ 4000 साल पुरानी बात है, वहां पे भी इंफॉर्मेशन कम है। मतलब कि इंडस वैली सिविलाइजेशन एक दिन में कंप्लीट हो सकती है, don't worry about it. But when it comes to architecture, Mauryan architecture and the Gupta architecture, ये दोनों के दोनों फंडामेंटली बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हर साल इन दोनों में से किसी एक में क्वेश्चन जरूर आता है, ठीक है। वेदर it be Mauryan, ये दोनों के दोनों मौर्यन पकड़ लेना, और गुप्ता आर्किटेक्चर। गुप्ता आर्किटेक्चर के अंदर आपको Temple Architecture वाला पूरा का पूरा चैप्टर करना पड़ेगा। Temple Architecture से एनुअली एक Prelims का क्वेश्चन रेगुलरली बनता है और 2-3 साल में एक Mains में भी इससे एसोसिएटेड क्वेश्चन आ जाता है। So when focusing on the, uh, architecture, in topics के ऊपर फोकस ज्यादा करना, ऐसा नहीं है कि और से नहीं आते, बट इनके ऊपर फोकस ज्यादा करना। आज का हमारा luckily will be doing modern architecture, but that is actually much more easier. उसके ऊपर UPSC बहुत फोकस भी नहीं कर सकता है और लकीली इनफ हमें उसमें बहुत ज्यादा पढ़ना भी नहीं होता है। And somehow or the other we understand it, we understand it in the sense कि हमने ब्रिटेन वाली बिल्डिंग जरूर देख रखी है। Now we saw in the lecture number 9 in the Indo Islamic culture, in, in the Indo Islamic architecture, क्या बिल्डिंगें बनाई थी मुगल ने, मतलब गजब बिल्डिंगें बना दी, राइट। ताजमहल, लाल किला, फतेहपुर सीकरी, बुलंद दरवाजा, कुतुब मीनार, मतलब और वो सब हमने देखी भी हुई है बचपन से लेके। So we are aware of that already. Similarly British architecture उतना मैग्नानिमस, you know, ऐसे वाला नहीं था कि ऑ जो मुगल आर्किटेक्चर की थी वो ऑ पैदा करने वाला नहीं था, but these are the buildings we are aware of. And generally ना, मुझे जहां तक लगता है, आप सोचोगे church, just think about a church in your mind, that would be part of the Indo-Gothic architecture. मतलब दिस इज अ ह्यूरिस्टिक, थोड़ा सा एरर है इसमें, हम क्या एरर है वो डिस्कस करेंगे, but just think about a church, that is what Indo-Gothic architecture is. एक बेसिक, ये करेक्ट स्टेटमेंट नहीं है, just thumb of rule of thumb है। क्या इसके अंदर प्रॉब्लम थी हम बात करते हैं। देखो अब सबके बात क्या होती है, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन सेंचुरी के समय में यूरोप में क्या होती है कि शिपिंग और नेवी बहुत अच्छी डेवलप हो जाती है, and they started looking for markets away from Europe. Europe के फ्रांस, ब्रिटेन, स्पेन, इन सबने ना अपने अपने एक्सप्लोरर बाहर भेजना स्टार्ट कर दिए।
And according to the times इनकी टेक्नोलॉजी यूजुअली दूसरे प्लेस की, बिकॉज देवर यहाँ पर रेनेसा हो रहा था चौदहवीं सदी के अंदर, साइंस बहुत तेजी से डेवलप हो रहा था, so they were able to use their technology to actually take control of territories, और इन्होंने बना दी कॉलोनी। तो जब ये यूरोपियन कॉलोनिस्ट भारत में आए, उसी समय साथ ही साथ मुगल एम्पायर जब डिक्लाइन हो रहा था, तो हमारे देश में पूरे के पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में यूरोपियन पावर्स के बीच में एक स्ट्रगल चला। पोर्चुगीज चाहते थे इंडिया को अपनी कॉलोनी बनाना, फ्रेंच चाहते थे अपनी बनाना, ब्रिटेन चाहते थे अपनी बनाना। वी नो इन तीनों में एटलीस्ट इंडियन सब कॉन्टिनेंट में कौन जीता था। अब पोर्चुगीज के पास एक छोटा सा एरिया रह गया था गोवा का, फ्रेंच के पास भी छोटा सा एरिया रह गया था पुडुचेरी का। The rest of the Indian subcontinent was either under some जो प्राइवेट किंग्स थे, either under the Britishers, and Britishers had the major influence for more than 200 years on this country. आज भी अगर देखेंगे तो कहीं ना कहीं पे हमारी डेली लाइफ के अंदर ब्रिटिश इन्फ्लुएंस देखा जा सकता है। इवन इन द लॉ, हमारा पूरा लीगल सिस्टम ब्रिटेन के लीगल सिस्टम के ऊपर डिपेंडेंट है। The government, the parliamentary form of the government is directly influenced by the form, the democratic system of the government has directly been influenced by the Britishers. ठीक है, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद ब्रिटिशर्स चले जाते हैं और ये वो समय है जब हमने शाहजहां और औरंगजेब तक का पढ़ा था, तो वो 1750 से लेके 1950 तक का जो 200 साल का समय है, यहाँ पे रहते हैं Europeans. There was at least domination of Europeans in the Indian polity. इस समय में जो वो बिल्डिंग्स बनी है, एक्चुअली में कई तो इससे भी पुरानी है, पोर्चुगीज तो इससे 300-400 साल पुराने वाली है, तो उनके बारे में बात करते हैं। तो जैसे ना हमने देखा है आ, हमारे देश में गुप्ता आर्किटेक्चर था, राइट, फिफ्थ सेंचुरी एडी के अंदर गुप्ता आर्किटेक्चर था, जो कि यहाँ के खुद के गुप्ता रूलर्स थे इंडिया के। And then from twelfth century Islamic invaders आते हैं, so they bring certain ideas with them, और वो इंडो इस्लामिक, पर्शिया और इंडिया के आर्किटेक्चर का एक मिक्स बन जाता है इंडो इस्लामिक, जिसमें कुछ पर्शियन आइडियाज भी हैं और कुछ इंडियन आइडियाज भी हैं। जैसे हमने उसके फीचर्स भी पढ़े थे कि भाई आप अगर इस्लाम इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर की कोई बिल्डिंग देखोगे तो उसके ऊपर स्कल्पचर्स नहीं होते हैं, उसके ऊपर ह्यूमन फॉर्म्स नहीं होते, उसके ऊपर एनिमल फॉर्म्स नहीं होते हैं, विच वर वेरी मच, जो कि temple architecture में बहुत ज्यादा थे, राइट right? uh, उन पे ज्योमेट्रिकल डिजाइन्स बहुत ज्यादा होते हैं, जाली का जो विंडो में जाली का जो सिस्टम होता है वो बड़ा होता है, they use water in their architecture. इसी प्रकार के जो स्पेसिफिक फीचर्स, डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं अलग अलग आर्किटेक्चर के, वो हम अब हम देखेंगे कि ये ब्रिटिशर्स या फिर जो यूरोपियंस हैं ये क्या क्या लेकर आए थे। अब जो जो इन्होंने कंस्ट्रक्शंस की थी उससे हम आर्किटेक्चर अंदाजा लगाते हैं, पोर्चुगीज और फ्रेंच। अब आपको या नाम याद रखना है, ओके, जैसे कि भाई स्लेव डायनेस्टी के आर्किटेक्चर को क्या कहते थे, मामलूक स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर। उसी तरीके से एक बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है जो कि पूछा जाएगा Portuguese, Portuguese style of architecture is known as Iberian style.
आज के दिन अगर हमें एक इंफॉर्मेशन याद रखनी है पूरी की पूरी क्लास में से, पूरी की पूरी स्लाइड्स में से, that would be the one information that you have to remember today. Modern architecture में जो पोर्चुगीज स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर होता है उसको कहा जाता है Iberian style of architecture. Fourteen से फिफ्टीन से सिक्सटीन सेंचुरी के समय में यूरोपियंस इंडिया पहुंच चुके थे and they reached around Goa somewhere. Goa के पास इन्होंने नए प्रकार के सिस्टम जैसे कि ट्रेडिंग पोस्ट, वेयर हाउसेज बनाने लगे, और जो कि बाद में फोर्टिफाइड टाउन्स, मतलब टाउन के चारों तरफ एक वॉल जो कि फोर्ट की तरह, किले की तरह बना दी जाती थी, वो जो आइडिया था, that idea was actually introduced to India by the Portuguese. दो फोर्टिफाइड टाउन पहले से एग्जिस्ट करते थे। आप अगर आप राजपूत के जो किंगडम्स देखेंगे, इवन इन द गुप्ताज और द मुगल्स, सॉरी मौर्यन टाइम्स, वहां पे भी ये फोर्टिफाइड वॉल्ड सिटी तो शाहजहाबाद भी है, right? The whole Shahjahanabad which was made by Shahjahan, पुरानी दिल्ली जिसको कहते हैं आज, वो भी एक वॉल्ड सिटी थी। तो ऐसा नहीं था आइडिया बड़ा नया था, बट इन्होंने वेरी स्पेसिफिकली जो ट्रेडिंग पोस्ट और वेयर हाउसेज आए तो ये ट्रेड करने थे ना, ये सारे के सारे जो कॉलोनिस्ट थे। तो जब सबसे पहले अंग्रेजों ने भी, पोर्चुगीज ने भी, इन्होंने बनाई फैक्ट्रियां, वेयर हाउस, सामान रखने के लिए कि धनिया रख लो, काली मिर्च रख लो, स्पाइसेस रख लो, इनको यूरोप में बेचना होता था। बट उसके बाद यही ट्रेडिंग पोस्ट, यही वेयर हाउसेज इन्होंने अपने किलो में बदल दिए। कमाल के लोग हैं। अच्छा, they introduce the concept of the patio houses and the baroque style. ये जो वर्ड है ना ब्रॉक, ये आप कई जगहों पर जब भी यूरोप के बारे में कुछ पढ़ोगे तो ये बहुत कॉमन होता है। ब्रॉक का एक सिंपल सा मतलब होता है, there are three things we need to remember today, not one. Okay, पहले वाला तो ये है कि Portuguese influence is basically called as the Iberian style, ये सबसे पहले याद रखेंगे हम। दूसरा ब्रॉक स्टाइल, ये जो वर्ड होता है ब्रॉक, इसका मतलब होता है सिक्सटींथ सेंचुरी इटली, ठीक है। So there is baroque music, ठीक है। ब्रॉक म्यूजिक का मतलब है कि सोलहवीं सदी में इटली में जिस प्रकार का संगीत बन रहा था, ब्रॉक स्टाइल आर्किटेक्चर में, यानी कि सोलहवीं सदी में जैसा आर्किटेक्चर स्टाइल इटली में डेवलप हुआ था उसको ब्रॉक आर्किटेक्चर कहते हैं। अब याद रखो कि इटली के अंदर ना रोम है, रोम के अंदर वेटिकन सिटी है, वेटिकन सिटी पोप का घर है, ठीक है, यानी कि जो चर्च रिलीजन क्रिश्चियनिटी जो है वो इटली के आर्ट आर्किटेक्चर से बहुत ज्यादा इफेक्ट होता है। You understand, you can connect this idea ना। इटली एक पूरा का पूरा देश है और सोलहवीं सदी में जो इटली के अंदर जिस भी प्रकार की आर्ट एंड कल्चर डेवलप हो रही है उसको, उसके लिए इंग्लिश शब्द यूज होता है baroque arch, baroque architecture, baroque music, इस प्रकार से। तो जब भी सुने सोचिए कि सोलहवीं सदी इटली का था। इटली वेटिकन सिटी की सीट है, राइट, वहां पर पोप रहते हैं, ठीक है। तो यूजुअली चर्च जो होते हैं उनको एसोसिएट आप कर सकते हो। अगर कोई ब्रॉक आर्किटेक्चर सुनेगा ना तो आपको देख के लगेगा कि church. Have you ever seen church? Church बड़ी प्यारी सी जगह नहीं होती है, मतलब Because Christianity doesn't belong to doesn't belong to India. Christianity India में आने से पहले सबसे ज्यादा जो इसका डोमिनेशन था वो यूरोप में हुआ पहले, right? It dominated the Europe इस समय। और उसके बाद जब ब्रिटिशर्स आए, so they also bring the religion and the ideas with that. तो और हम दिन प्रतिदिन में जो हम अपने जीवन में देखते हैं तो वो इन जनरल जैसे जो हमारे घर हैं वो इन इंडियन या फिर जिस प्रकार के आर्ट एंड आर्किटेक्चर की जगह से होती है, उन सब के बीच में अलग से जब चर्च को देखते हैं, it is right out of Europe. Anything, whenever I see a church, there is a very distinct feeling, right? It's a, it's a there is something kind of uh, uh, मतलब जो कि it, it might seem very biased and prejudiced. It's like कि मॉडर्निटी का है या फिर it's uh, it's it's something else, right? It's different than all other buildings around it. It's very specific. It's a very interesting buildings जो होती हैं चर्च की, राइट? तो उसके अपन हम आज उसी का आर्किटेक्चर के बारे में बात करेंगे। तो जो ये पेशियो हाउसेज होते हैं और जो बरोक स्टाइल होता है जो कि लेट सेंचुरी इन यूरोप, अब यहाँ पे यूरोप लिखा हुआ है but you can very specifically say Italy में सोलहवीं सदी इटली के अंदर जो स्टाइल डेवलप हुआ था आर्किटेक्चर का, उसको बरोक आर्किटेक्चर कहते हैं। और देखो उस पर चर्च का असर गया इसीलिए था। तो ये डिटेल्ड थिएट्रिकल बड़ी बड़ी सी बिल्डिंग बनाते हैं, आज उसको देखते हैं। तो this was it. Portuguese influence में बहुत ज़्यादा है नहीं, गोवा ही को तो था इनके पास 300-400 सालों तक, बाकी इनका कोई बहुत ज़्यादा मेजर इन्फ्लुएंस नहीं है as far as the Portuguese is concern India में। तो इनकी स्पेसिफिक दो बिल्डिंग देखते हैं हम इसके, और ये दोनों बिल्डिंग ना इंपॉर्टेंट है, एक्चुअली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वाई मैं बताता हूँ। देखो तो एक ये से कैथेड्रल है, ठीक है, तो ये से कैथेड्रल है, ये 1619 एडी में बना दिया गया था। उस समय तक अंग्रेज अभी तक आए भी नहीं थे। इन इस डेकेड में तो पहले अंग्रेज जो आए थे वो मुगल बादशाह से मिले थे। By then Goa was under the Shahjahan, actually not Shahjahan, sorry my bad, Humayun. भाई पोर्चुगीज कितने पुराने हैं ये बात समझ के रखिए कि हुमायूं अटैक्ड गोवा, गोवा लेने हुमायूं ने पोर्चुगीज से लड़ाई की थी, गोवा नहीं शायद दमन एंड दीव के अंदर लड़ाई हुई थी। हुमायूं ने पोर्चुगीज से लड़ाई की हुई थी, they were there at that time, उस समय थे। तो ये पहले से आए हुए हैं पोर्चुगीज, अंग्रेजों से बहुत पहले से आए हुए थे पोर्चुगीज। पोर्चुगीज ने 1619 में ये से कैथेड्रल बनाया, क्योंकि बड़ा प्यारा सा एकदम बहुत ही ब्रिलियंट सा चर्च है जिसको कहते हैं पोर्चुगीज लेट गॉथिक स्टाइल में। अब ये गॉथिक स्टाइल जो होता है ना, अपने कोई मूवी इमेजिन करो, मूवी इमेजिन करो जो भी या तो किसी हॉस्टल में हो, किसी बोर्डिंग स्कूल में हो रखी होती हो, या फिर ये जैसे सात खून माफ टाइप की कोई मूवी होती है which has some kind of you know Christian under links that, उसमें जो ये चर्च वर्च होते हैं, this these kind of spaces, right, ये चर्च में ही दिखते हैं। इसको ये, ये, ये होता है गॉथिक स्टाइल। ये गॉथिक होता है, हमारे इंडिया में बना हो तो Indo Gothic का मिक्स हो रखा है। तो ये जो से कैथेड्रल है, इट इज सो अमेजिंग। यहाँ पर एक बेल लगी हुई है जिसको नाम है golden bell. It's the one of the largest bell. It is a world heritage site. ऐसे मैं हलवे में नहीं पढ़ा रहा हूं, it's a world heritage site, churches and convents of Goa located in old Goa. So एक मल्टीपल, कई सारे चर्च हैं, वो इतने पुराने, इतने इंपॉर्टेंट हैं कि उनको कलेक्टिवली कहा जाता है world heritage sites, churches and convents of India के अंदर। तो उसके अंदर कई सारे आ जाते हैं and one of this is Se Cathedral. देखो ये इसमें ये बेल दिख रही है इधर, इस वाले, ये वाले घंटे में bell. What's with the bells, what's with the bells and the churches? ये इतनी बड़ी, मतलब मंदिर में भी होती है बेल, इसमें कोई शक की बात नहीं, बट इतनी बड़ी बेल जो होती है सबसे ऊपर जाकर इसे सबसे बड़े टावर पे जो लगा दी जाती है। I, I, this is, this is a thing to do. We should do it with, uh, other buildings also. Just put a big bell at the top of the building for no reason at all. I should, we should just do it for the sake of it because this looks amazing for certain reasons. ठीक है, देखो ये इसका से कैथेड्रल का इनसाइड है। There is something to it. Church, I am सारे के सारे रिलीजियस प्लेसेस में ना, चर्च में जो कूलनेस है ना वो और किसी रिली-, when you, when I go to a temple, you know, so there is this very divine and the pious thing. So वहां पे जाते ही ना श्रद्धा से सिर झुक जाता है, मंदिर के अंदर जाते ही, गुरुद्वारे के अंदर जाते ही श्रद्धा से अंदर, गुरुद्वारे पे सिर भी ढकना पड़ता है, एकदम ना श्रद्धा से वो सिर झुकता है। In church you are feeling the God, but you have this cool feeling also. It, it is a very nice place to be. दूसरा, तो पोर्चुगीज में दो आपको, अ, अ, वर्ल्ड हेरिटेज साइट से दोनों के दोनों, इन दोनों को याद रखना है। बसिलिका ऑफ बॉम जीसस, ठीक है, बॉम का मतलब होली होता है पोर्चुगीज लैंग्वेज में। So basilica of holy Jesus, basilica का मतलब एक बड़ा सा लार्ज चर्च ही समझ लीजिए, बेसिकली इट्स अ लार्ज कॉन्ग्रीगेशन जहाँ पे कहीं पे इकट्ठे होकर प्रेयर कर सकते हैं, उसको बेसिलिका कहते हैं। So basilica of Bom Jesus, तो एक से कैथेड्रल है जो कि गोवा के अंदर है, और उसके बाद basilica of Bom Jesus. Bom Jesus का मतलब होली जीसस, जीसस का एक बसिलिका है, जीसस का एक बेसिकली प्रेयर हॉल टाइप की चीज है, वो भी बेसिकली गोवा में ही है। ये भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट है जिसको ब्रॉक स्टाइल में बनाया गया था। तो ब्रॉक स्टाइल का मतलब ये है कि ऐसी बिल्डिंग्स अगर एक्चुअली में देखोगे तो ये 16वीं सदी में इटली में बनाई जा रही थी, ये हमने 16वीं सदी में इंडिया में भी बना दी, पोर्चुगीज ने बना दी थी, ठीक है। And it also has the body of the revered Saint Francis Xavier. Saint Francis Xavier एक, अ, संत है, सेंट है क्रिश्चियनिटी के, जिनकी मृत्यु कहीं और हुई थी और उसके बाद उनकी बॉडी यहाँ पर लाई गई। अभी भी उनकी मतलब दर्शन होते हैं उनकी बॉडी के इस चर्च के अंदर। He, he used to be known as कि उसके पास ग्रेट हीलिंग पावर्स थी, मतलब कि वो जिसको भी, किसी को बहुत क्रॉनिक बीमारी है और जिसको सेंट फ्रांसिस जेवियर आशीर्वाद दे देते थे वो सही हो जाता था। तो वो इस, ये ऐसा जो सी कई बार हम, and I understand the difficulty, देख के पता नहीं चलता कि सर इसको मेंस में लिखेंगे कैसे, राइट, या प्री में कैसे बनाएंगे। But for now just identify, you can, you, you know these kind of buildings, right. ये मुगल जैसी ताजमहल जैसी तो नहीं है, ये वेरी स्पेसिफिक जो चीजें होती हैं, यूजुअली हिल स्टेशन वाली जो मूवी होती है, जिसमें, जिस भी मूवी में हिल स्टेशन पे कहीं पे शूट होती है, उसमें एक बिल्डिंग ऐसी जरूर होती है। There are so many churches on the hill station. Can anybody tell me why? क्यों हर चर्च में एक हिल स्टेशन क्यों होता है? सो, ये है basilica of Bom Jesus, Holy Jesus, ये उसके अंदर का है। अब ये पिलग्रिमेज सेंटर तो है ही है, it's a kind, it's a church basically, and it is the most iconic monument of all churches and the covenants, convents of the Goa, जो कि यूनेस्को के द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज है। सो हम जो दोनों कर रहे थे, से कैथेड्रल और this one basilica of Bom Jesus, ये एक दोनों के दोनों वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं। इंडीड हमारे इंडिया में ब्रॉक आर्किटेक्चर का ये सबसे बेस्ट एग्जांपल है। क्यों? क्योंकि यार ये भी 1604 में बना हुआ है और ये भी 1619 में बना हुआ है। तो उस समय इटली के अंदर ऐसा आर्किटेक्चरल सिस्टम था and we just made it like that only. ठीक है, it is one of the seven wonders of Portuguese origin in the world. क्या बात है। ऐसे पोर्चुगीज के आर्ट एंड आर्किटेक्चर में ऐसा देर आर सेवन वंडर्स, ठीक है, जो कि पोर्चुगीज ने बनाए हैं, उसमें से दो इंडिया में हैं। You are looking at one of it. This is such a brilliant building कि it is considered as the one of the seven wonders of the Portuguese origin in the world. Old, one of the oldest church है गोवा का, द बसिलिका ऑफ बॉम, 408 साल पहले, obviously no doubts about it, it is tremendously, मतलब कितना पुराना चर्च है ये, अंदर से देखो। I am going to go to a church after this. इसके अलावा एक और तीसरा, सो पोर्चुगीज में हम तीन पढ़ रहे हैं, से cathedral, basilica of Bom Jesus, ठीक है, दोनों के दोनों UNESCO world heritage site, and उसके बाद एक और दुई फोर्ट, दमन एंड दुई वाला दुई फोर्ट, जो कि 1535 एडी, 1535 एडी, अभी तो अकबर बादशाह भी नहीं बना है मुगल एम्पायर का, समझ रहे हो, ये तो हुमायूं का समय चल रहा है, अकबर अभी बादशाह भी नहीं बने हैं, तब दीव आइलैंड पे पोर्चुगीज, अंग्रेजों के तो आने की बात छोड़ो, अंग्रेज तो अभी और समय बाद आते हैं, 1600 में, 1610 में आएंगे अंग्रेज, वहां पे 1535 पोर्चुगीज मिस कैसे कर गए यार, है कॉलोनी इतनी पहले पहुंचने के बावजूद भी इन्होंने नहीं किया। ठीक है, इस पूरे के पूरे फोर्ट के अंदर, अब इन्होंने फोर्ट बनाया था, उसमें there are obviously there are several churches, क्योंकि चर्च तो बना ही रहे थे। They ruled over this territory from 1537 till 1961। अंग्रेजों ने इतना राज नहीं किया जितना पोर्चुगीज ने स्पेसिफिकली दीव पे किया हुआ है। 1537 से दिसंबर 1961 तक जब हमने इंडिया ने इन्वेड करके इनको निकाला, मतलब तब अंग्रेज चले गए, तुम अकेले यहाँ क्या कर रहे हो? This must be surprise for us also and for Portuguese also. So in 1947 we kicked out Britishers, which took a lot of effort, right? It took 90 years to be more, अगर हम 1857 से काउंट करते हैं तो it took 90 years to kick them out. And then अचानक से 15 साल के बाद we saw कि पोर्चुगीज कि जब वो चले गए तो तुम क्या कर रहे हो, <laughs> dude you also got a go. तब वो फिर तब उनको जाके मतलब इनको तो मतलब पिटाई करके भगाया गया कि निकलो भाई बहुत हो गया तुम्हारा। बट बाय जाते जाते इन्होंने बेसिकली दीव फोर्ट बनाया था। It is also one of the 7 wonders of Portuguese origin in the world. यानी कि इंडिया में पोर्चुगीज ओरिजिन के 2 वंडर्स एग्जिस्ट करते हैं, एक तो basilica of the Bom Jesus and second is the Diu Fort. ये पूछा जा सकता है, this is a very valid question that can any day be asked in the UPSC prelims. ठीक है, बस इतनी सी सिंपल सी बात है। और ये हमारा दमन एंड दीव और गोवा यहीं पर था पोर्चुगीज रूल, इससे ज्यादा नहीं था। बट भाई कंसिस्टेंसी है, 1537 से 1961 तक हुमायूं ने अटैक किया था इस फोर्ट के ऊपर, Humayun attack this fort, Humayun नहीं ले पाया। और मैं सोच रहा हूं कि बाकी अगले 300-400 सालों में अंग्रेजों ने भी नहीं लिया। और टू बी ऑनेस्ट 1947 के बाद भी हमने भी 15 साल के बाद नोटिस किया कि I think it is time for you to leave fellas, it has been a lot of days. So दो building which is called as the 7 wonders of Portuguese origin in the world, India के अंदर है, बाकी और अलग-अलग जगह पे है। ब्रिलियंट। इसके बाद फ्रेंच भी आते हैं, क्योंकि पुडुचेरी की जो यूनियन टेरिटरी है that was controlled by the French. French के साथ इंटरेस्टिंग बात क्या है जो कि आपको पूछी जाएगी, they brought the concept of urban city planning. उससे पहले इन जनरल शहर बना देते थे हम एंड ऐसे फोकस प्लान पे नहीं था। बट सी आज तक अगर आप देखोगे तो यूरोप में जो दो सबसे बड़ी पावर है, तीन सबसे बड़ी पावर है, तो उसमें कौन कौन सी है? Britain, Germany and French. So these people have been at the forefront of the technology, art, architecture and general advances of humanity from last 400 to 500 years. So after 14, 15, 16th century में यूरोप के अंदर ही बेसिकली सबसे पहले सिटी प्लानिंग, अर्बन प्लानिंग, क्योंकि सिटीज पहली जो मॉडर्न सिटीज है वो पहली जो होती है वो कहाँ जन्म लेती है, यूरोप के अंदर जन्म लेती है। तो they were the first one to face the problem of the urbanisation. Urbanisation की जो पहली प्रॉब्लम है वो यूरोप ने फेस की थी। So, and जैसी प्रॉब्लम्स आती है, you, you look out for the solution also. So they were the first people to figure out कि मॉडर्न सिटी की, एंशिएंट वालों में नहीं बात कर रहे हैं कि भाई अर्बन प्लानिंग के साथ, प्लम्बिंग के साथ कैसे किया जाए। So this idea was brought to India by the France. और इन्होंने दो स्पेसिफिकली आप देखें फ्रेंच टाउन थे, एक तो पुडुचेरी हो गया और स्पेसिफिकली दूसरा चांदर नगर, जिसको चंदा नगर कहते हैं वेस्ट बंगाल में। ये दोनों के दोनों इन्होंने डेवलप किए थे, ऐसे ग्रिड की तरह ऐसे डिजाइन करते हैं जैसे चंडीगढ़ टाइप का होता है, ग्रिड की तरह डिजाइन, साइंटिफिक प्लानिंग होती है इसके अंदर, म्युनिसिपैलिटी की, वेस्ट मैनेजमेंट की, वाटर सप्लाई की, ये सारी की सारी अच्छा, इनके साथ सिस्टम एक था, इन्होंने ना anonymous building, anonymous, anonymous building जैसे हम घर रहते हैं, मतलब कि, uh, इट्स समथिंग सिंपल फसाड, बाहर बहुत ज्यादा फंडामेंटल ऐसे कूल डिजाइन नहीं होता कि बस बड़ी सी भारी भरकम सी बना दो और उसके बाद उन्होंने वो कर दो, दैट इज इट। इतना सिंपल था। ऑब्वियसली माहे, कराईकाल और यनम, ये सारे के सारे जो कि पुडुचेरी यूनियन टेरिटरी के अंदर आते हैं, ये सिटी तो आप इजीली आइडेंटिफाई कर लोगे। तो अब हम स्पेसिफिक बिल्डिंग देखते हैं जो फ्रांस ने बनाया था, एक ही हमारे पास यही है, इसके अलावा there is nothing else. And this building is called as the Church of the Sacred Heart of Jesus. Church of the Sacred Heart. कितना अच्छा लगता है ना, Sacred Heart. The heart itself is sacred. और ये दिस इज सो, जैसे जो चर्च होते हैं या फिर वो जो स्कूल्स होते हैं, the Sacred Heart Convent School और the Church of the Sacred Heart of Jesus, Jesus की फोटो भी छपी हुई है यहाँ पे। सेक्रेड हार्ट, दिल ही पवित्र है। अब मैसेज कर दो उसको, you have a very sacred heart, अच्छा लगेगा उसको। अच्छा, फ्रेंच में हमारे पास कोई बहुत ज्यादा नहीं है, ओके, एक छोटे से एक दो टाउन को कंट्रोल करते थे, सो नथिंग मच। तो ये है ब्रिटिशर्स, इन्होंने हमें बहुत तंग किया है, परेशान किया है, 200 साल तक थे भाई, तो इन्होंने काफी बिल्डिंगें बनाई। इस समय वो मतलब हमारी कल्चरल हेरिटेज है। ब्रिटिशर्स अपने साथ लाते हैं गॉथिक स्टाइल, ओके। पोर्चुगीज क्या लाए हैं? आइबीरियन, क्योंकि वो आइबीरियन पेनिनसुला पे है, दैट इज द रीजन। ये तो ज्योग्राफी की बात है निम्पल वाली, ठीक है। और उसके साथ पोर्चुगीज क्योंकि इटली के बाजू में भी थे, तो ये ऑल्सो लाते हैं ब्रॉक, ठीक है, ब्रॉक स्टाइल। अब जो ब्रिटिशर्स जो प्रकार का लाते हैं उसको कहते हैं गॉथिक। अब आपके लिए मैं, इट्स डोंट वरी, वो प्रॉब्लम है कि हमें डिफरेंस करने में बड़ा मुश्किल लगेगा कि सर ब्रॉक और गॉथिक के अंदर डिफरेंस नहीं पता चल रहा, सबके सब सेम चर्च दिखते हैं मुझे, सारे चर्चों में फर्क नहीं पता चलता। Same here, don't worry about it, हम अभी बताते हैं क्या क्या डिफरेंस है। पहले हम देखते हैं यहाँ पे हमें याद क्या क्या करना है। सबसे पहले ब्रिटिशर्स होते हैं, they bring the Gothic style, जो कि इंडिया के साथ मिक्स हो गया तो Indo Gothic बन गया। इस्लामिक आर्किटेक्चर आता है इंडिया के साथ, इंडो इस्लामिक या इंडो सारसेनिक बन जाता है। सिमिलरली ये गॉथिक स्टाइल लाते हैं, ये बन जाते हैं। इसमें दो पीरियड्स में बटे हुए हैं, ठीक है। 1911 आ, हमारी जो मॉडर्न बिल्डिंग्स हैं, पार्लियामेंट, सुप्रीम कोर्ट, ये सारी की सारी ना 1911 के बाद की बनी हुई है ऑब्वियसली। तो जो 1911 के बाद जो बिल्डिंगें बनी है ना, उनको कहा जाता है नियो रोमन आर्किटेक्चर में। और 1911 से पहले जो जो बिल्डिंग बनी हुई है उनको कहा जाता है Gothic, Indo Gothic style, Indo Gothic या फिर इंडियन, ठीक है। चलिए उसके बारे में बात करते हैं, Indo Gothic या विक्टोरियन स्टाइल, ठीक है। इसमें और इसके अलावा दे है प्री नाइन, ये 1900 से प्री है, और इसके बाद पोस्ट में इसी चीज को नियो Roman. ये बात को थोड़ा सा ऑब्जेक्टिवली याद रखना है, इसमें कोई समझ में आता है। अब गॉथिक विक्टोरियन स्टाइल का मतलब क्या है? इंडियन, पर्शियन और गोथिक स्टाइल को जब मिक्स कर दोगे तो इन तीनों स्टाइल्स को मिक्स करने के बाद बड़ी सारी सी आप अगर आईआईटी रुड़की में अगर आप पढ़े हैं तो you must have seen a building जो कि शायद Indo Gothic स्टाइल में बनी हुई है। एनीबडी या किसी ने सर्च करो, अ, क्या नाम है, रुड़की की बिल्डिंग को, आईआईटी रुड़की की बिल्डिंग को सर्च करो and you will be able to identify. तो इंडो पर्शियन और Gothic, so what is Victorian? बहुत सिंपल क्वेश्चन आएगा Modern Architecture से, कॉम्प्लेक्स नहीं है, तो सिंपल बात है। इंडो पर्शियन, अच्छा खाली इंडो पर्शियन होता तो ये इंडो इस्लामिक हो जाएगा, और इंडो पर्शियन के अंदर प्लस गॉथिक कर दो तो यहाँ पे कहीं ना कहीं पे आपको इंडिया के पुराना आर्किटेक्चर, अब देखो ये देखो दिख तो रहा है यार, if you can make it out दे, ये ऐसे गुंबद सा जो था, ये ऐसा गुंबद मस्जिदों पे और टूम्स पे, मुजोलियम्स पे नहीं होता, राइट? ऐसा ऐसा कुछ कुछ, राइट? ऐसी मीनारें in general Indo Islamic architecture में देखी जाती थी, राइट? ऐसे जो टूम्स होते थे, ये जो आर्क है, फिर सारे के सारे मिला के they finally this is good, this is good. Construction बहुत लार्ज एलेबोरेट होते हैं। ब्रिटिशर्स थे फैले हुए आदमी, पैसा बहुत ज्यादा था और हमको पड़-, प्रताड़ित भी करते थे, तो बिल्डिंगें बहुत बड़ी बड़ी बनाई उन्होंने, फुल एकड़ ले लेते, 15 एकड़ में बिल्डिंगें बना डालो। Walls were thinner than the Indo Islamic construction. We have felt that लाल किले की दीवार इतनी चौड़ी दीवार है, और अगर हम जो हमने बिल्डिंग्स देखी होंगी जो ब्रिटिशर्स टाइम की बिल्डिंग है, तो उनकी जो वॉल्स हैं वो थोड़ी सी थिन है। Arches were pointed unlike the curving arches of the Indo Islamic. ये मैं किसी फोटो में दिखाता हूँ, I will show you it in photo की ये कहना क्या चाहते हैं। होल्ड ऑन फॉर अ सेक, कहाँ पे आएगा, अ, किसी फोटो में दिखाता हूँ मैं कि कैसे इनकी जो आर्क, आर्क होती है वो पॉइंटेड है। देखो ये है इंडो इस्लामिक आर्क, ठीक है, फर्क बता देते हैं। ये वाली जो आर्क है ना, ये इंडो इस्लामिक आर्क है, ठीक है, और ये वाली जो आर्क है ना, ये आप समझ लीजिए कि ये गॉथिक आर्क है। आर्क जो है वो थोड़ी सी पॉइंटेड है। This is what they are actually trying to say. Arches were pointed unlike the curving arc of the Indo Islamic era. तो हम बड़ी सारी सी जो बिल्डिंग देखेंगे ब्रिटिशर्स टाइम की, उसमें कर्विंग आर्क नहीं होती है, बल्कि पॉइंटेड आर्क होती है। और सबसे ज्यादा यूनिक फीचर होता है यूज ऑफ लार्ज विंडोज। ये देखो इतनी बड़ी बड़ी खिड़कियां बना रखी हैं। मूवीज इमेजिन करो यार, ये सब ना हमने पहले से देखा हुआ है। गुप्ता आर्किटेक्चर नहीं देखा, मौर्यन नहीं देखा, लेकिन इंडो इस्लामिक और विक्टोरियन वाला तो बिल्कुल सामने ही सामने है हमारे। ये churches had a crucified ground plan. कभी तुमने नोटिस किया है ये वाली बात? I think the Christians amongst us उनको पता है, बट बाकी लोग उनको, अ, तुम्हें पता था कि जो चर्च होते हैं वो एक क्रूसीफाइड ग्राउंड प्लान फॉलो करते हैं। एक चर्च ना यूजुअली एक क्रॉस की तरह बनाया जाता है। This is how usually a church is उसका जो आर्किटेक्चरल प्लान होता है ना, ये होता है चर्च का आर्किटेक्चरल प्लान। यहाँ पे जीसस क्राइस्ट होते हैं, यहाँ पे फिर वो सारी की सारी टेबल्स होती है जहाँ पे आप बैठ के प्रे कर सकते हैं। This is, this is known as the crucified plan. The church itself is the cross. We also saw it with the temples also. Temple was itself, temple का आर्किटेक्चरल जो स्ट्रक्चर है is like the body of the deity. भगवान के शरीर की तरह ही बेसिकली एक टेंपल का आर्किटेक्चर है। और the architecture of the church is itself basically the cross. Come on, you doesn't that make you कि सर इतना कुछ होता है क्या इनमें, हमने तो नोटिस नहीं किया था। It adhered to advanced strength, engineering standard, steel, iron and concrete use होना स्टार्ट कर दिया था। भाई बहुत ही प्यारा वाला था Indo Gothic. और Indo Gothic से बाद आता है नियो रोमन, जो कि पोस्ट 1911 किया था। उनको जितना भी कहा जाता है नियो रोमन या नियो क्लासिकल। तो ये बातें बस, ये बस नाम यहाँ पे आप इतनी सी भी अगर आप मेरे से आज के काम कर लो कि बस हल्का फुल्का नाम ही याद कर लो, ये 1911 के बाद की बात है। 1911 के पहले गॉथिक स्टाइल या फिर Victorian style, Indo Gothic, not Gothic, Indo Gothic या फिर विक्टोरियन, इतना बस याद कर ले नियो रोमन। अब जैसे न्यू दिल्ली का जो आर्किटेक्चर है वो है भाई एडविन ल्यूटियंस और हर्बर्ट बेकर के द्वारा बनाया गया था। It is the direct example. आपको एग्जाम्पल के तौर पे बताना हो कि ये नियो रोमन स्टाइल क्या होता है, तो जो ल्यूटियंस दिल्ली है जहाँ पे आज के सबसे पावरफुल लोग रहते हैं, जो कि सबसे महंगी रि-, वन ऑफ द महंगी रियल एस्टेट है इंडिया की, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ करोड़, दो सौ, दो सौ, हजार करोड़ के बंगले हैं उधर, उस जगह पे वो नियो रोमन स्टाइल में बनाया गया है। And it is actually often described as the Rome of the Hindustan. भाई साहब इतना इंपॉर्टेंट है, देखो तो सही। Constructions were anonymous without any interesting features. मैं बता, अभी सीन दिखाता हूँ कि ये कहने की क्या कोशिश कर रहे हैं। अनोनिमस का ये मतलब इंटरेस्टिंग फीचर्स होने का मतलब ना होने का क्या मतलब होता है। सारे स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर डाल दिए, ठीक है, which made the style congested, cramped the space of the artistic expression. उस समय ना अब आर्टिस्टिक एक्सप्रेशन पे मुद्दा चला गया था। दे वर यूटिलिटी, ब्यूरोक्रेटिक बिल्डिंग्स बनाने का मन कर रहा था। 1910s के बाद जब ब्रिटिशर्स इंडिया में प्लानिंग कर रहे थे ना, so everything was to control, everything was according to the bureaucracy. तो more than the artistic expression of those buildings, they were specifically made for a bureaucratic purpose. Think parliament, parliament ना नियो रोमन स्टाइल में बना हुआ है। पार्लियामेंट के बिल्डिंग कौन सी इसमें बने? ये पार्लियामेंट, पार्लियामेंट की जो बिल्डिंग है ना उसको नियो रोमन स्टाइल कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट की जो बिल्डिंग है उसको नियो रोमन स्टाइल कहते हैं। तो ये जो बिल्डिंग बना रहे थे ना, यहाँ पे artistic expression was a secondary level, actually में फोकस ये था ब्यूरोक्रेटिक लेवल, यूटिलिटी करनी थी, सिंप्लिसिटी, मॉडर्निटी और utility were highly compromised due to the hybrid nature of the construction. इनको सिर्फ और सिर्फ यूटिलिटी से मतलब था, काम से, बाकी इनको मुद्दों से हट गया था। सर्कुलर बिल्डिंग्स थी, पार्लियामेंट हमारा सर्कुलर बिल्डिंग में है। हैव यू सीन दी, uh, अपने एरियल फिगर, एरियल फोटो देखिए कभी पार्लियामेंट की? पार्लियामेंट एक सर्कल की तरह बना हुआ है जो बिल्डिंग है, ठीक है। There was an overuse of oriental motif to realise western architectural design, ठीक है। The concept of upturned dome as seen in the top of the Supreme Court and the Rashtrapati Bhavan was introduced during this phase. Upturned dome. अभी दिखाता हूं मैं बिल्डिंग देखो, दो सबसे इंपॉर्टेंट हम बिल्डिंग देखते हैं नियो रोमन स्टाइल में, one is specifically parliament and one is the Supreme Court. अब देखो सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग ऐसे दिखती है। There is, if you look at the wall of it, anonymous building का क्या मतलब है ना कि बस प्लेन है, the walls are entirely plain. Look at the buildings and it's absolutely plain. There is no art का कोई लेना देना नहीं है, एस्थेटिक का कोई फोकस नहीं है कि बस सिंप्लिसिटी बना दो, मॉडर्न होनी चाहिए building, but that is it. इतना ही फोकस था, ये इन्होंने स्पेसिफिकली फोकस किया था। ये सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग है, ये एरियल व्यू है सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग का, ऐसे दिखता है इसका। बेगुनाह को पकड़ लेते हैं शायद ये ऐसे चिमटे से। That is not the interpretation of Supreme Court building और समथिंग लाइक that. देखो रात को कैसे ब्रिलियंट दिखती है when they light it up on certain occasions. So it's anonymous, right? There is no, it is landmark, every anybody can identify it. वो तो क्योंकि अब इसकी इंपॉर्टेंस इतनी है। However, it doesn't have that architecture. अब जैसे चर्च की अगर आप कोई बिल्डिंग देखो तो look at it, there, there is something to it, right? There is so much distinct art is there, right? But here the distinctness is missing. सारी गवर्नमेंट जो पुरानी गवर्नमेंट बिल्डिंग्स जो है ना, those are all neo Roman. This is our parliament being constructed. ये फोटो पार्लियामेंट कंस्ट्रक्ट हो रहा है, पूरे खंबे नहीं लगे अभी यहाँ पे, देखो इतनी पुरानी फोटो है ये। This is, have you seen it? It's so amazing. This is the most important building of the India, most important ever ever I think. So अगर आप देखोगे सो इट्स एक्चुअली सर्कुलर। ये जो सर्कुलर बिल्डिंग है ना, ये आया है neo Roman style. This is specifically as the neo Roman style. It is a brilliant building.
Every great decision that has affected your life has been taken there. Even now also, your whole life, आपकी पूरी लाइफ डे टू डे जिन चीजों से इफेक्ट होती है वो इस बिल्डिंग के अंदर से हो रही है और अभी भी हुई है। Even your parents also. Wow, it's brilliant. It is part of the neo Roman style में बनी थी। If you need the PDF of this class, this is where the Telegram channel you should be joining. Why? Because you need the PDFs of all the art and culture lectures. That's the one reason. ठीक है, तो वो आपको टेलीग्राम चैनल में मिलेगी। And now as far as the architecture is concerned, देखो अभी nitin singhania आप खोल के देखेंगे तो इस आर्किटेक्चर का जब चैप्टर खत्म होता है तो उसके पीछे कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, ठीक है, जो Prelims के लास्ट ईयर के क्वेश्चंस दिए हुए हैं related to the architecture, related to this chapter. Do it right now, don't wait for tomorrow, do it right now. मैं ये कह रहा हूं कि आंसर पढ़ डालो, चाहे अगर आपको खुद सॉल्व नहीं हो रहे तो just read the question and also read the answer also. That is the first step in understanding what art and culture will actually ask you. बहुत सिंपल है, just do it right now. We'll see in the lecture number 11, we'll be finally leaving the architecture behind and we'll be moving to the next topics of the art and culture, जैसे कि painting. I will see you in the next class. Have a nice day.